इस वीडियो में respiratory system की बारे में बात करा कि respiration process क्या होता है, respiratory organs क्या क्या है upper respiratory tract क्या है, lower respiratory tract क्या है respiratory unit क्या है, respiratory membrane क्या है और function क्या है respiratory system के, ठीक है? Hello friends, welcome back to my YouTube channel वाशन अर्सिंग classes, आज का हमाई टॉपिक है respiratory system ठीक है? तो सबसे पहले क्या पढ़िए हम? respiration, ठीक है? respiration क्या है? respiration हम सबको पता है कि भई हम जो सांस लेते हैं और सांस छोड़ते हैं, उसको हम respiration बोलते हैं अब सांस ले रहे हैं, मतलब हम oxygen क्या कर रहे हैं? अंदर ले रहे हैं, और CO2 मतलब carbon dioxide को हम छोड़ रहे हैं इसी process को हम क्या बोलते है respiration बोलते है ठीक है तो वही चीज बोली है respiration क्या है process है by which oxygen is taken in मतलब oxygen को हम अंदर लेते हैं and carbon dioxide given out carbon dioxide मतलब CO2 क्या उसको हम बाहर छोड़ रहे हैं अच्छा यह oxygen और CO2 जो हम अंदर ले रहें रहे ह। क्यों जरूरी हैं मतलब इसके बिना क्या हमारा काम चटता है कि क्यों जरूरी है अंदर लेना और CO2 बाहर छोड़ना हमारी बॉड़ी में ऑक्सिजन क्यों जरूरी है सबसे पहली चीज तो ऑक्सिजन नहीं होगी तो हमारी जो बॉड़ी है वो एक्टिविटी नहीं करेगी ठीक है हमारी इसे ऑम यूज कर लेता है तो जो बाहर निकाल देते हैं इस ही को क्या बोलते है रेस्पिरेशन ये कि सपीरेशन तो यह जो प्रॉसेस होता है गो तो वही चीज आज हम इसमें डीटेल से पढ़ेंगे है ठीक रेसपाइडेटरी रेट है एक मिनिट में एक नॉर्मल एडल्ट कितनी ब्रीच ले सकता है उनके अंदर जो फीटस ठीक है वो अंदर तो सांस नहीं लेता ठीक है क्यों क्योंकि उसका लंग्स जो है इतने मैच्वर नहीं हो पाते हैं तो वो उस टाइम के से लेता है प्लेसेंटा के थुरू से मतलब जो रेस्परेशन है वो करता है ठीक जैसे ही बच्चे की डिलेवरी होती है तो जो फर्स्ट क्राई करता है बच्चा उस टाइम पर अपनी रेस एक्सटर्नल का मतलब क्या है एक तो हमने सांस अंदर ली ठीक है तो जो हम अंदर ले रहे हैं एक तो लंग्स से ब्लड में जा रही है ठीक है लंग्स के थूरू किस में जा रही है लंग्स और ब्लड के बीच में जो एक्सचेंज हो रहा है गैसिस का कौन सी गैसिस का रेस क्या से इसका exchange किस-किस के बीच में हो blood और tissues के बीच में तो उसको हम क्या बोल देंगे internal respiration के लिए देखिए respiration two types का है external और internal external किस-किस के बीच में हो रहा है lungs और blood के बीच में ठीक है किसके lungs और blood के बीच में यह होगा हमारा external internal blood और tissues या फिर cell के बीच में जो हो रहा है ठीक है यह क्या है internal respiration के लिए कि आप next आ जाते है phases of respiration phase respiration के दो होते हैं एक तो inspiration और expression ठीक है inspiration मतलब जो air है उसको हम अंदर ले रहा है lungs की तरफ ले रहा है ठीक है air enter the lungs lungs में हो रही है from atmosphere से ठीक है यह कैसा process है एक active process है जिसमें की हमें energy की जरुवत पढ़ती है ठीक दूसरा है हमारा expression expression में क्या है जो air हम बाहर निकाल रहा है कहां से lungs से ठीक है तहां पर atmosphere में तो वहीं बोला air leaves the lungs into the atmosphere यह कैसा process है passive process है इसमें कोई भी energy की requirement नहीं है clear तो हमने देख लिया external respiration और हमारा internal respiration phases दो phase थे हमारे एक है inspiration जिसमें की air जो है वो अंदर की तरफ ले रहा है ठीक है और exhalation या expression में air जो है वो बाहर की तरफ आ रही है clear आप आजाते है next respiratory organ भाई जो हम respiratory system पढ़ रहे हैं उसके अंदर कौन-कौन से organs है उनका क्या-क्या function है एक करके हम detail में पढ़ेंगे पहले उनके organs के बारे में पढ़ते हैं ठीक है अब इसमें भी दो टाइप से एक है अपर respiratory और एक है respiratory मतलब जो अपर साइड में हो ठीक है ऊपर की तरफ वह respiratory tract मतलब एक रास्ता है ठीक है अच्छा ट्रेक्ट का मतलब है एक रास्ता जहां से जो कहां से शुरू होता है नोस से शुरू होता है और कहां तक जारा हमारे लंग सक जा है तीक उसको हमने कैं बोल दिया if उसमें उस certains और वाला color आपर रेस्पेरेटरी ट्रेक में अलग है उसमें का क्या आते है नोज सबसे पहले नोज के तुरू合ी है हम वहाई सांस ले में जाएंगे low respiratory tract में त्यक्रीध में देखिए इमेस में इखिए ये क्या अपर respiratory tract कहां से स्टार्ट है nasal cavity या फिर हम इसी को क्या बोल सकते हैं nose ठीक है फिर हमारे क्या जाते है फेरिंग्स ही हमारा nose है यह क्या हमारा pharynx है इसके बाद क्या है लेरिंक्स यह हमारा किसमें आ रहा है अपर respiratory tract में अब इसके बाद trachea से शुरू हो जाते हैं lower respiratory tract ठीक है lower में कौन-कौन से है ट्राइक हो गई ठीक है हमारी bronchi हो गई bronchi के बाद हमारे lungs हो गई ठीक है अब लंग तर भी क्या क्या सबसे पहले देखें, lower respiratory tract में सबसे पहले क्या आ गया, trachea, trachea के बाद two bronchi, जो कि ये दो उसमें वो हो रही है, ये right वाले में, right में और left वाले में, left में, ठीक है, two bronchi, each bronchus to each lung, मतलब हर एक लंग में एक एक जादा है, फिर उसके बाद bronchioles and alveoli, नी और क्या है ये plura, plura क्या है covering of the lungs, lungs के उपर जो covering है, ठीक है, इसके उपर जो covering है, ये, ये क्या है plura, ये क्या करती है, protection provide कराती है, है ना, और lungs में friction नहीं होने देदी, lubricate करके रखती है, ठीक है, next है हमारी muscles of breathing, इसमें कौन-कौन सी muscles हैं, जो हमारी breathing में, सांस लेने में help कर कौन कौनसी है इंटरकोस्टल और लिटरगं मसल्स जू हम सांस लेते हैं और सांस च्छोड़ते हैं ए होती है कोई रिलेट्स स्दीन का से इन मसल्स का काम रहता है।Y के लिए respiratory organs हमने पढ़ लिए अपर respiratory tract में कौन-कौन आते हैं हमारे nose pharynx larynx और lower respiratory tract में हमारे क्या-क्या आते हैं trachea bronchi ठीक है इधर देख लिए trachea bronchi bronchios alveoli two lungs prura अगरा यह सारी चीज किसमें हमारी सारी lower respiratory tract में के लिए देखें और अच्छे से देख लिए यह के लिए यह nose nasal cavity फिर उसके बाद pharynx फिर larynx यहां तक क्या है हमारे larynx तक upper respiratory tract के लिए फिर इसके बाद trachea lungs bronchi bronchiols फिर इसके अंदर alveoli इधर देखें यह bronchiols ठीक है फिर उसके बाद alveoli इसके mainly जो होता है इनके अंदर gas exchange होती है ठीक है alveoli के अंदर तो यह सारा पूरा है के लिए next is respiratory unit मतलब किसकी अंदर जो unit है उसको हम क्या बोलेंगे respiratory unit मतलब कौन सा part है जिसको हम respiratory unit बोलेंगे यह है respiratory bronchiol ठीक है bronchiol है यह divide हुआ उसके बाद ठीक किसमें यह alveolar duct है यह वाली ठीक है यह क्या है alveolar duct यह किसमें breakdown हुई है फिर यह बना alveolar sac इसके अंदर एक को हम क्या बोलेंगे alveoli के लिए देखिए paranchyma of lungs paranchyma या फिर हम उसको बोल देते है terminal portion of the respiratory tract मतलब terminal मतलब last बिल्कुल ending portion ठीक है that is कौन-कौन सी है bronchioles और alveoli जहां पर gases का exchange होता है उसको हम क्या बोलते है paranchyma of lungs या फिर हम terminal portion of respiratory tract बोल सकते है या फिर उसी को हम respiratory unit बोल सकते है महां पर क्या होता है gases का exchange होता है कौन-कौन सी gases का exchange होता है oxygen और carbon dioxide अब respiratory membrane क्या होती है बैई respiratory membrane क्या होती है जब alveoli और ब्रॉंक्योल और alveoli में gas exchange हो रहा है ठीक है यहां क्या है blood capillaries तो इन दोनों के बीच में क्या होती है मेंब्रेन होती है जिसको हम respiratory membrane कहते हैं के लिए मेंब्रेन त्रो विच exchange of gases occur between alveoli and blood जो alveoli और blood के बीच में exchange होता है उस membrane को हम क्या बोलते है respiratory membrane के लिए कि अब आ जाते हैं functions पर कि respiratory system या respiratory tract का क्या function है इसमें function क्या जाएगा सारे function अलग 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 आएंगे जब हम एक portion पढ़ेंगे जैसे nose pharynx, larynx, trachea तो इनके अलग अलग है पर respiratory tract में क्या है यह सारे आ जाएंगे तो सब के function है के लिए तो सबसे पहले gas exchange mainly जिसके लिए हम पढ़ रहे हैं वो function क्या है gas exchange मतलब oxygen को लेना और CO2 को छोड़ना सबसे important काम के लिए next है warming and humidify air मतलब यह air को क्या करता है warm गरम करता है और humidify मतलब उसमें moisture provide कराता है ठीक है यह किसमें होता हमारा nose में ठीक nose में जैसे ही हमारी जो बाहर air है वो dry हो सकती है moisture हो सकती है कैसी भी air हो सकती है ठीक है तो जैसे ही हमारी nose में air जाती है तो nose के जो nasal mucosa है ठीक है वहां पर blood supply ज्यादा पाई जाती है उसके कारण से जो air है वो गरम हो जाती है और वहीं पर mucosa पाई जाते है उसकी वज़े से जो air हो humidify हो जाती है के लिए तो यह होगे हमारे किसका nose का function next olfaction by olfaction मतलब sense of smell smell हम नाक से क्या करते हैं सूमते हैं smell लेते हैं ठीक है क्यों क्योंकि हमारे nose में olfactory receptors है olfactory receptors है वो पाई जाते हैं clear vocalization मतलब हमारे बोलने में help करता है ठीक है किसकी वज़े से larynx की वज़े से larynx को हम voice box भी बोलते हैं के लिए prevention of dust particle मालो कोई भी dust particle जो हमारे respiratory tract में चला जाता है पहले तो सबसे पहले nose में enter होता है nose में जो हमारे hair like structure है उन में फस जाता है या mucos हमें चुपक जाता है ठीक है उससे भी अगर अंदर चला जाता है उसके बाद हमारे दो reflex है coughing reflex या फिर sneezing reflex उसमें क्या होता है हम deep inspiration अंदर गहरी सांस लेके और एकदम से हम sneeze झीक ते हैं तो उसमें जो भी हमारे अंदर dust particle होता है वो क्या हो जाता है निकल जाता है sneeze से या फिर coughing से ऐसा होता है अगर वो हमारे और डीप चला जाता है मानलो रहा है इंस ट्रैक या तक चला जाता है तो हमारे जहां पर भी वो antigen है या फिर कोई भी foreign particle है जो irritant है वो वहां पर पहुंच गया तो वहां पर क्या पाई जाती है nerve endings पाई जाती है जो कि हमारे brain को message पहुंचाती है कि वह वहां पर ऐसे ऐसे antigen है और उसको हमें remove करना है निकालना है के लिए तो फिर हमारा mind या फिर हमारे response देता है कि या तो हमें coughing होगी या sneezing होगी जिससे कि वह dust particle बाहर आ जाएगा चाहें वह mucosa में चुपक के आए या सिंगल आए के लिए next है हमारा defense mechanism अब क्या है अगर वह bacteria antigen कोई bacteria हुआ वाइरस हुआ तो वह अगर हमारे lungs तक पहुंच रहा है तो हमारे lungs में macrophages, mast cells, glucocides वगरा पाई जाती है जो defense का का काम करती है ठीक है और उनको kill कर देती है next is maintenance of water balance, water balance जब हम oxygen लेते हैं और CO2 छोड़ते हैं तो CO2 के साथ साथ कुछ water भी जो water का amount है उसको भी हम थोड़ा सा release करते हैं जिससे की body में हमारा water का balance बना रहे है ठीक है next is regulation of body temperature जब हमारी body में metabolize होता है ठीक है तो जब deactions होती है जैसे हमने खाना खाया उसका oxidation होता है तो उसमें heat भी produce होती है heat produce होने के बाद कुछ CO2 के साथ साथ जो heat हो release हो जाती है एक्जेल हो जाती है ठीक है तो उससे भी हमारा जो body temperature है वो maintain रहता है next is regulation of acid-base balance वही सेम चीज जो हमारा metabolism होता है जब हम खाना खाते है उसका oxidation होता है ठीक है अगर मान लो उस time पर हमारे body के अंदर acid ज्यादा बन रहा है या फिर base ज्यादा बन रहा है तो वह CO2 के form में body से बाहर निकालने की कोशिश करते हैं जिससे की regulate हो सके acid और base जो है हमारे body में maintain हो सके के लिए इसमें क्या होता है जब हम खाना खार होते हैं तो उस time के लिए थोड़ी देर के लिए हमारे जो respiration रुख जाता है stop हो जाता है के urgency के लिए आज हमने इस वीडियो में respiratory सिस्टम की बारे में बात करना कि respiration process क्या होता है respiratory organs क्या है upper respiratory tract क्या है lower respiratory tract क्या है respiratory unit क्या है respiratory membrane क्या है और function क्या है respiratory system के ठीक है तो अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को like करें चैनल को subscribe करें और ज्यादा से ज्यादा लोगों को share करें Thank you